हेलो दोस्तो, सब्सक्राइब कीजिए खुश्बू रसोई की चैनल को और बेल आइकन को दबाए डिलिश्यस और टेस्टी रेसिपी तब से पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माँ चैनल खुश्बू रसोई की दोस्तो, आज मैं बनाने वाली हूँ, क्विक और इजी रेसिपी चीस मैंगी, यह हमारी भूग का इमिजिट सोलुशन है, जो इक्तम असानी से बन जाता है, तो आये शुरू करते हैं, चीस मैंगी बनाना, चीस मैंगी बनाने के लिए हमें चाहिए, ओनियन, क्यार्ट, ग्र गरम मसाला, मैंगी, और मैंगी मसाला, आय स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले कडाई में मैंने तेल को हलका सा गरम कर लिया है, तेल हमने यहां पर बहुत ही कम यूज करना है, और ग्यास को स्लो रख दिया है, यहां पर हम ऑनियन को भून लेंगे, यहां पर मैंने हरी मिर्च डाली है, टमाटर डाला है, मटर डाल दिये हैं, बीमी आज पर हम इसे खलका सा पका लेंगे, थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेंगे, अब मैंने यहां पर दो कप पानी डाला है, नमक डाल दिया है, गरम मसाला, और मैगी मसाला, इन सब को अच्छी से हमने मिक्स कर लिया है, और इसमे मैंने यह चीज आड कर दिया है, अच्छी से गरम हो गया है, और जो चीज भी है, वो अच्छी से मेल्ट हो गया है, अब उसे प्रेस करके, अच्छी से इसमें मिक्स कर लेंगे, आप चाहे तो यहाँ पर चीज को अच्छी से बारेक पीसिस में कट करकी भी डाल सकते हैं, ऐसे डालेंगे तो भी चल जाएगा, यह इसली मेल्ट हो जाएगा, अब हम इसमें मैगी डाल देंगे, मैगी को हमने हलका सा बॉइल आने तक पका लेना है, यह बहुत आसानी से जल्दी से बन जाती है मैगी, ज्यादा समय नहीं लगे का इसमें, यह देखिये, अब मैने इस पर हराधनिय डाल दिया है, यहाँ पर मैने मैगी का थोड़ा सा पादी ज्यादा सुकाया है, आपको जिस तरीके का पसंद है, या फिर आपको एकडम ड्राय मैगी बनाना है, या फिर आपको थोड़ा सा इसमें पानी रखना है, तो आप उसी साब से इसे सोब कर सकते हैं, यह देखिये, यह हमारा चीज मैगी बनकर बिल्कुल तयार हो चुका है, काफी यम्मी लग रहा है, स यह दिखने में भी बहुत स्वादिश लग रहा है, बच्चों को यह बहुत पसंद आती है मैगी, तो जल्दी से यह यह यम्मी और डिलिशस चीज मैगी आप अपने घर पे बनाये, मेरा यह वीडियो नोट कर लीजे, कैसे बनी है, आपके कमेंट समय से जरूर शेयर कीज खुश रहे और अपनी हेल्थ का घ्याम रखे और मेरे इस चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले, थैंक यू फो वाचिंग, बबाई, लव यू आल